देग डेग युठ दे जो हार ने यो मन दे पीडाँ विच्चों युठ के सटारे ओने बण दे जजबातां वाली पैंदिया जी आग बालनी लाट मच्चनी की जिन्नाच बरूद नी हुंदा जे अखां विच्च सुपने सजाए होनतां ओथे नींदरादा फेर कोई वजूद नी हुंदा टाइम्स पंजाब के शो गोल्डन टॉक्स वे शिप्रा में आप सब का बहुत बहुत वेलकम है अपने ब्यूटिफूल सॉंग्स के साथ मुजिकल जर्णी स्टार्ट करने वाले वेरे यंग टेलेंटिड एंड हैविंग मिलेडियस वाइस मिस्टर जसकरन रियार आज हमारे साथ है तो चलिए जाधा टाइम ना वेस्ट करते वह आप सब को उन से मिलवाते हैं जानते है उनकी इस मीजिकल जर्णी के बारे में लो सर वेलकम टू टाइमस मंजाब टीवी देग दे अतरू जाटिनू सोननी दिंदे तानवाजी बहुत बहुत तड़ा जैसे हमने स्टार्टिंग में बताया कि आप बहुत मेलेडियस वाइस है आपकी तो अपने स्टार्टिंग इतनी अच्छी की है तो आप हमें सबसे बहले बताइए कि इस म्यूजिकल फील्ड में आए वे आपको कितना टाइम हो गया मैं जे इस फील्ड चे आउन दी गाल करां ते बचपन तो ही मैं मतलब गउंदा रहे हैं जे स्कूल चे शोटे-शोटे फंक्शन फिर कालज दे वेचते फिर होन ते चलो कमर्शली आपा पर प्रफेशनली यह से लाइन चागे हैं पर मैं बचपन तो गउंदा रहे हैं जे बिल्कुल फर्स्चाय है इस मेजिकल इंडास्ट्री में मैं जी पईला हैं अपनी फैमली के विच्चो को मैं चाया मेरी फैमली जेडी यह टीचिंग लाइन हो बूंग कर दिया ते बस फिर मेरा शाहूं शी पर मेनों केहिं ने रोक्या ने घॉडला है थे आपने ट्रेनि पर नाम जोगी जी उना तुम्हें होन तक सिख़ दागी उस्कूल टाइम में आपने बताया कि आपने कई स्टूंग्स आपने गायों या आपने प्ने कॉलेज टाइम पी तो उस एचीवमेंट के बारे में बताईए कि टीछर्स की तरफ से आपको अपने कॉलेज में लेक्चरास की तरफ से कैसा एप्रीशेशन मिलता था एप्रीशेशन एदना जी बजपनतों ताई शौक जड़ा बरकरार रहा कि जदू कॉली देवेच पहला स्कूल देवेच बाल सभा होनी है चोट शोटे फंक्शन होने फिर सारे टी की तरफ मूव आउट करते हैं हम आगे बढ़ते हैं तो आपको कैसा लगता है कि जब आप अभी आप मतलब अपकमिंग आर्टिस्ट हैं सिंगर बनने जा रहे हैं तो जब आप अपने कॉलेज में आपने पुराने फ्रेंड्स के साथ मिलते होंगे तो उनका रियक्शन कैस पर उद्धां बहुत खोशन हैं बड़े उनना नू लगदा कि चलो साथे नाड़ पकठे रहें पी बंदा तरक्की करन दिया एप्रीशेट भी कर दे सपोर्ट भी बहुत कर दे सारे जाने तो आप पंजाबी मीजिक इंडरस्ट्री में आपका फेवरेट सिंगर कौन है व आपको जो सबसे अच्छा लगता है जो आपके दिल के करीब है उसकी दो लाइन्स प्लीज ऑन सेट आज सबको सुनाइए मैं जदो शोटा सी ओदो हर पजनमान साब देख सांग सी चिठी ये नी चिठी ये मैं लगदा ओ सांग मैं गाउन करके मैंनों सारी अप्रिशेट कर दे ही ते मैं ओहे गणास नाओंगा चिठीए नी चिठीए हंजुआ ना लिखिये नी आखी मेरे सोणे पोत नूँ नी आखी मेरे जून जोगे नूँ तेरी माधा बुराये चन्ना हाणे आखी मेरे सोणे पोत नूँ चिठिये नी चिठिये हंजुआ ना लिखिये ब्यूटिफूल सर ब्यूटिफूल बहुत अच्छा आपने हमें सुनाया एक चीज और बताईए कि मुजिकल इंडस्ट्री में जो आपने जैसे बताया कि सुनते आ रहे हैं आपको डिफरेंश वील रोता है जो आज कल की जनेशन है जो आजकल का यूथ है गाने गा रहा है लगता कि हमेशा जो इंवाइरनमेंट जो स्रावंडिंग चॉल रहा सिंगर नहींद से जो होंड चाल रहा ह। फरक नहीं फरक सिर्फ यह जो जो जनरेशन चीह फरक आगया वहीं आपको उनके बॉल में कुछ डिफरेंच नहीं लगता था उनका कुछ मीनिंग होता था बट आजकल जो गाने हैं वो बस एक डांस ट्रैक बनके रह जाते हैं बट वो थोड़े से मीनिंग्लेस हैं मिन लगदा होन मीनिंग फुल भी काफी हो दा पर मैं यह नहीं साइड नहीं लेंदा सिंगर्स जी पर एया भी लोग अप्रिशेट का टकार दे चं बड़ा लाइफ नू मतलल मॉटिवेट करना वाला एंड पसांद कीता लोकाने पर एक खास लोकाने सिर्फ हार कोई नहीं मतलल चंगे म्यूजिक नू आई थिंक एप्रिशेट करांगे ता चंगा म्यूजिक आएगा अपने लिखेवे गाने की दो बोल प्लीज सुना पीडां विच्चों उठके स्टारे ओने बन दे जजबातां वाली पैंदिया जी आगबालनी लाट मच्चनी की जिनाच बरूद नी हुन्दा जे अखां विच्च सुपने सजाए होनता ओथे नींदरां दाफेर कोई वजूद नी हुन्दा जे अखां विच्च सुपने सजाए होनता ओथे नींदरां दाफेर कोई वजूद नी हुन्दा सेर आपको एक्टिंग लाइन में भी इंटरस्ट है? तो आपको क्या लगता है यहां कोशिश या काफी कॉंपेटिशन रहता है बॉलीवुड इंडेस्ट्री में भी तो आपको क्या लगता है सिंगिंग लाइन में भी ऐसा कॉंपिटीशन चलता रहता है सिंगर्स के बीच में मैंनों लगदा कि कॉंपिटीशन जड़ा वा अपने दमाग जया जिए आपा सोच दें हैं नहीं ते अपना काम करो तड़ा काम लोग एप्रिशेट कर देने जिए वदिया होए ता लोग त पसंद कर सकते हैं तो एक कनुवनी पसंद करने किसे देना होन देनाल अहीं थले नहीं जा सकते सारें देनाल चलना ठीक है आपका फर्स सांग मतब कब आया था उसके बारे में कुछ बताईए जो बहुत जिससे आपको लगा होगा कि हाँ यह आपका स्ट्रैप आन हो गया अब आपने यहां से अपनी लाइफ की स्टार्टिंग करनी है तो वो कौन से यह में आया था आपका साथी मैना मिन लगदा जे मैं जी यूट्यूब देसाव नवेखा मैं दो जार चौदांच डेबियो कीती है ते उदू मतलब मैं कसौंग मतलब जिदां अपनी टीम चे अपन शूटे लेवल ते कामस होई दिम चलो को शिकार देया क्योंकि सारे फ्रेंड सरकल केंदा है कि तुम्हेस लाइन ची जाद मेरा विशाओं किसी ओधो मैं गबरू गाना के कीता सी अभी म्यूजिक अलबम रिलीज हुई थी हमांशी खुराना के साथ दिख दे करना काम करें बहुत बहुत है लगता है जब कुछ दे बंदे नाले वी काम माइस जाए रही सोग्स फिर कशना दिए तिक दे अत्रूंच मूण के साथ अधा लबदाना फिरी कमड़या जटाये थे कल नू मेरी मुकगी पड़ाई मैं जाना यहाँ वे आई वे कर दे आउणनी दिन्दे ओ डिग दे अथरू जटी दे आपने अभी तक कोई लाइफ शोज भी अभी परफॉर्म की है हाँ करता रहता हूं जब-जब कोई मिलता है तो करते हैं कैसा अप्रीसेशन मिलता पंजाब की तरफ से यहां के लोग इतना रॉकिंग म्यूजिक लाइक करते हैं हाँ लोग पसंद कर दे जी वदिया गाओंगे तुसी ते पसंद कर दे बहुत बहुत अप्रीशेशन मिल दिया थे उस अप्रीशेशन करके यह पांगे कम कर रहे हैं हमने सुना है आपका एक अभी आपकमिंग एक लॉंच होने वाला है उसका नाम है आइधिंक नाम सुना होगा आप खुदी बताईए फ्लीज इसके बारे में हाँ अभी मेरा एक गाना आने वाला है नाम ही काफी है क्या है कोई यह टाइटल जैसे है लिख नाम ही काफी है क्या होगा उस सॉंग में असल चुना हो देचे मतलब जे तुहीं कंसेप्ट वेखो गे मैं थोड़ा सरदारीन हो रहके किता कि सरदार बंदा जित्थे वी आने वाले टाइम पर निव यह स्तार्ट चुका है जैन्वरी चला है 2019 और आने वाले आपके प्रोजेक्ट कौन-कौन से लिखे भी बहुत आ रहे हैं आपने बनाएं हुए बहुत ऑनके अलबम ही तियार कर रहे हैं काफी कुशा रहा है जी तो हम लास्ट में आप आप से जाएंगे कि हमारे पंजाब के व्यूवर्स को पंजाबी को बहुत लाइक करते हैं इवन अब तो याजाता है तो फेस्कों कहां कि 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 साली स्टीश कि की पंजाबी मूजिक में भनने चाहिए हॉन ऐस बतंच में एts लकाना चाहिए यहनु आपर पार फ्र वी। जो कई तो जाते जाते दो लाइन और कोई बी किसी भी सिंगर की यह तो बनता है यहार की है कि अदेनु पुछै तेरा यार की है कि तेमेरा पिंड到 कम कार की mü जे कोई तेनू पुछे तेरा यार की है, हो कामे आम गउनाहानी मा भी तेरे यार्दा, नामी का भी है, नामी का भी है, हो नामी का भी है, तेरे यार्दा, नामी का भी है. Wow, sir, we must say you are blessed with very beautiful voice, and all the very best, sir, आपकी upcoming music albums के लिए. तो आप सबने देखा, यह थे हमारे साथ, upcoming singer, Mr. जसकनर रियार जी, जिन्होंने हमसे शेयर की, अपनी musical journey, उनकी memory शेयर की, कैसे उन्होंने अपनी musical journey, कब और कहां से स्टार्ट की, तो उनकी अब albums आने वाले हैं, New Year स्टार्ट हो चुका है, keep supporting ही, उनने धेर सारा प्यार ताकि वो आने वाले टाइम पर भी आपके लिए ऐसे beautiful songs लेकर आएं, कैमरा मैन आमन दीप के साथ, शिप्रा पस्रीजा, Times Punjab TV